सकार, आज हम सब, अरे, कहां गई सब? आज हम सब नाटक करेंगे, नाटक करेंगे, नाटक करेंगे आज हम सब नाटक करेंगे, नाटक करेंगे पास पते की मिलकर करेंगे, मिलकर करेंगे, मिलकर करेंगे आज हम सब नाटक करेंगे कही है ये बार हजार उपी बार पता है सभी को दोहराएंगे फिर भी सुरक्षा से जीना विवस्था से जीना ना भूले कभी भी ना भूले कभी भी हम सब सुनते हैं हम सब जानते हैं फिर भी भूल जाते हैं जाने अं जाने हम जाने पह जाने नियमों को तो उड़ जाते हैं तो सोचो, जरा मिलकर सोचो सोचो, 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 सोचो हरे, क्या सोची, कैसे सोची अरे भई, आज का ये जिन्दगी घर में कम और रोट पर जाना गज़ती है सही कहा, सुभा निकलते हैं और शाम धलने के बाद घर पहुंचते हैं अगली सुभा फिर वही कहा है वही तो रोट पर सुरक्षा नियमों का पालन करने के लिए ही तो कह रही हूं वो तो है, नियमों का पालन तो जरूरी है पर हम सब ऐसा आप करते हैं क्या कुछ कर दो दुनिया वालो तुम भी कहो तु देखो देखो ना तक देखो सड़क पर होता क्या क्या देखो देखो और सोचो ना हमने सिग्नल देखा ना तुमने सिग्नल देखा एक्सी रेंट हो गया रबा रबा रोड सेफटी ये तो हम सब जानते हैं मगर अगर हेलमेट पहना तो ए तुझे हेलमेट की क्या सब्रत गाड़ी चनानी आती नहीं क्या अगर सिगनल फॉलो किया तो ये ये मुंबई है मेरी जान अगर सीट बेल्ट पहनी तो ए डर लगता है क्या डर? डर? हाँ लगता है डर मा के आंसमों से जो बेटे की मौत पर निकलते हैं पिता की जले जाने पर जब पूरा घर अनाथ हो जाए उससे लगता है डर लगता है डर जब कोई अजीज दोस हमें छोड़ कर चला जाए जिसके बिला जिन्दगी तो क्या जिन्दगी का एक बल भी गवारा नाथ है लेकिन हमारी नवाभी शान हमारा किस स्टैंडर्ड आये देखते हैं कुछ ऐसी है जूटी शान और उनका अंजान क्या गजब का है लेट पेरा पारो ओ पारो लगती हो तुम जो कर इसको उतारो उतारो अरे आज तो मैंने कोई रूल भी नहीं तोड़ा हेल्मेट भी पहना है फिर ये लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं हेल्मेट वही तो प्रॉब्लम है इस फैशन की दुनिया में हेल्मेट हेल्मेट कहां का है फैशन विवार देगा सारा इंप्रेशन इसे देखकर साफ पता चलता है शराफ़त में लोग जीने कहां लेती हैं लेकिन फैशन अपनी जगा सुरक्षा अपनी जगा याद रखिये सुरक्षा को हमेशा प्रथम महत्वदीजी और रोग बुटे रोग गटी रोगा पड़ी उसाब मैं तो एथे जले आसी ओ तैनों सिंगनल ही विगदा ते काटे लसांस लसांस ता करें पया वावी बाद नी लसांस करें अंडे देंदा और तेरा चलान हो ते तेरी कड़ी पॉड़ होईगी चल जिनाब को एक मिट साब तेरा साइड़ते आयो साइड़ते जिनाद लेएदे के काम ख़तम करो ना सरकार नो रिष्वत ते री ता एक कड़ी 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 जाना हो चाहें यहाँ यह वहाँ भूलो ना ले जाना हेलमेट लाइसेंस और जरूरी पेपर्स सिगनल तोड़ो ना ना लो कोई रिस्द ये तो हुई सिगनल हेलमेट लाइसेंस पेपर्स और रूल्स की बाते आजकल नहीं भूल सकते हैं उस चीज को जिसके बिना ना बी मोलो, मोलो,وبाइट वोन, और गया। हम, हाल तो यह है कि लास्ते में चलते हुए भी चाटे चलती रहती है। गाड़े चलते हुए भी कानों से लटकती रहती है मौत की रसी। अरे, अरे, मौत की रसी नहीं, इयरफोंज। हाँ हाँ वही एरफोन्स आओ दिखाती हूँ क्यों बोले इसको मैंने मौद की रसी के भाई जरा देखके चलो आगे ही नहीं बीचे भी ओपर ही नहीं नीचे भी के भाई All of War अब अबक्योंर आगया तू हलो सक्से नसर बस पहुंच गया सर किदनी देर से वेट कर रहे है और क्लाइन भी आर क्या आ रहा है सर बस आ रहा है बिया और दो तक नई बुदार चार भाई बस पंद्रा इनट और तो देखा आपने वहां चालक का फोन इस्तिमाल करना कितना घातक होता है वहां चलाते वक्क खृप्या फोन ना उठाए और अगर आपको पता चल गया है कि कोई वहां चला रहा है तो फोन एकदम से काटते सही रहा है साफ राणी हटी दुर्गत्ना हटी दुर्गत्ना के बाद चली है तो यह तो मानना पड़ेगा कि दुर्गत्ना कभी भी कहीं भी हो जाती है बाद ने बहुत बुरीता टक्राया है इनका स्कूटर बस से खोन कितना बेना गया है अरे भाई साब जर आपनी काड़ी में इसको लेके चलते हैं न अरे नहीं कौन इस जंजट में पड़ेगा फुलिस को चक्कर ना बाबा ना एंबुलेंस को कॉल करो भाई साब तक तक तो बहुत देर हो जाएगी तो देखा आपने ऐसी स्तिती भी अकसर देखने को मिलती है परंतु हम सब को यह जानना पहुत जरूरी है कि कानूनी तोर पर दुर्गटना के शिकार व्यक्ति की मदद करने वाले को किसी भी प्रकार के शोशन से बचाय जाने के प्रावधान हैं इसलिए हाथ बढ़ाओ आगे आओ मद कवराओ सबक दुर्गटना में मदद करो और जीवन बचाओ बच्चे हैं हम चोटे से कि मैं कोशिट दिर से ये संदेश चंजन सत्क पहुंचाने की करक्ष रक्षा है और जिरूरी आए कशम ले इसको अपनाने की कशम ले बहुत नाने की